अब यहाँ पर हम अपने पिन क्रिएट करेंगे, जो भी आप पिन देना चाह रहे हैं। रीटाइप it again, okay. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप ये विंडोज़ के लिए लोडिंग प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर रहे हैं। Do more access across devices with activity history, yes. अगर आप डिफरेंट डिवाइसेस को इसकी हिस्ट्री से शेयर करना चाह रहे हैं तो आप येस कर देंगे, अदरवाइज आप नो भी कर देते हैं तो आप यहाँ से भी आगे की तरफ प्रोसीड हो जाएंगे। इस वक्त जो टैब आपको नज़र आ रहा है वो आपके पास सर्विसेज का टैब है और इस last and final step for this configuration. हमारा सर्विसेज प्रोसेस इस वक्त अपने आप को फाइनलाइज कर रहा है। यहाँ पर कुछ एक्सेसिबिलिटी ऑप्शंस को साथ साथ देख लेते हैं।
Make your computer narrator.
अगर आप नरेटर ऑन करते हैं,
Ear text on screen aloud.
आपके पास जो भी टेक्स्ट स्क्रीन पे होगा ये उसको लाउडली बोलेगा। अगर आप नरेटर ऑन कर देते हैं, मैंने इसको ऑन किया, अब आपका जो भी टेक्स्ट होगा वो कीबोर्ड की चेंजिंग के साथ साथ मैं इसको फ़िलहाल ऑफ ही कर रहा हूँ।
Hover, rest.
तो I just click here, आप Higher contrast कर सकते हैं।
Make your computer easier to use. Windows will read and scan this list automatically. Narrator. Ear.
इस वक्त ऑनलाइन सेटिंग के हवाले से choose privacy setting for your devices. जो भी डिवाइसेस आप करना चाह रहे हैं, ऑनलाइन स्पीच रिकग्निशन ऑन कर रहे हैं, अगर आप फाइंड my devices on कर रहे हैं, इंक एंड टाइपिंग ऑन कर रहे हैं, लोकेशन सर्विसेज ऑन कर रहे हैं, तो मैं ऑब्वियसली ये तमाम ऑप्शंस जो है वो ऑन कर रहा हूँ और I just press accept. Advertising ID अगर आप ऑफ़ करना चाहते हैं वो ऑफ़ कर सकते हैं, लेकिन मैं उसको भी नहीं ऑफ़ कर रहा। तमाम चीज़ों को मैंने एक्टिव रहने दिया ताकि मैं माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की तमाम तर फैसिलिटीज़ को जो है अवेल कर सकूं। और माइक्रोसॉफ्ट को भी मैं ये फेवर करता हूं कि अगर वो मेरे इंटरेस्ट से रिलेटेड एड्स जो मेरी कैशे से रिलेटेड हैं या जो मेरे वर्कआउट से रिलेटेड हैं वो मुझे यहाँ पर दिखा सके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके पास हैक आ गया है, we have getting everything ready for you. आपके तमाम डेस्कटॉप, वॉलपेपर्स, आइकन्स और उनकी तमाम डिटेल जो हैं वो कॉन्फ़िगर हो चुकी हैं। आपने अभी देखा कि कॉन्फ़िगरेशन के आपके पांच डिफरेंट स्टेप्स हैं जो सर्विसेज पे ख़त्म हुए और इसने आपकी जो सर्विसेज हैं वो यहाँ पर लोड कर ली हैं। यहाँ पर आपके पास एक और मैसेज आया है, this might take several minutes. अभी आपके तमाम तर वी जी और उससे रिलेटेड साउंड से रिलेटेड और बाकी चीज़ों से रिलेटेड कॉन्फ़िगरेशन को अपडेट करेगा, ड्राइवर्स को चेक करेगा और तमाम तर चीज़ों को चेक करने के बाद आपको फर्दर स्क्रीन जो है वो प्रोसीड करती हुई नज़र आएगी। हम वक्ती तौर पे यहाँ पर अपनी रिकॉर्डिंग को थोड़ी देर के लिए स्टॉप कर लेते हैं। इस स्क्रीन पे याद रहे कि आपकी जो स्क्रीन है वो थोड़ी देर के लिए आपको ऐसे फील होगा जैसे कि ब्लिंक कर रही है, यानी कभी उसकी ब्राइटनेस कम हो जाती है, कभी उसकी ब्राइटनेस ज़्यादा हो जाती है। आपने अपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने अपने computer को टर्न ऑफ नहीं करना। ये आपके तमाम ड्राइवर्स की और तमाम चीज़ों की कॉन्फ़िगरेशन को देखेगा, उनके रिसोर्सेज को मैनेज करेगा और उनके हवाले से तमाम तर वर्किंग जो है वो कंप्लीट कर देगा। लीव एवरीथिंग टू अस, वो कहता है सब कुछ हम पे छोड़ दें, बाकी हम हर चीज़ खुद जिम्मेदार हैं, हम हर चीज़ को खुद देखेंगे। आपने just sit back and relax करना है और इसको देखें ओके किस तरह से आपका ये प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो रहा है। So we have to wait a bit, आप थोड़ी देर हम इंतज़ार करेंगे ताकि हमारे computer की जो फाइनल स्टेप कॉन्फ़िगरेशन है वो यहाँ पर परफॉर्म हो जाए। Almost there, it's almost finishing and it will ask me that things are getting exceptionally good for you. आप देख सकते हैं कि आपका वॉलपेपर जो है वो आपके पास लोड हो चुका है और आपका डेट एंड टाइम इस वक्त एक बज के वन पास फोर्टी फोर मिनट्स हो चुके हैं। संडे वो शो कर रहा है ट्वेंटी सिक्स जनवरी मेरे पास आ रही है। अगर मैं यहाँ पर डेट ठीक करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। यहाँ से आप कोई भी वर्किंग या डेट एंड टाइम जो भी एडजस्ट करना चाहते हैं वो आप एडजस्ट कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल इसको देखते हैं कि इसमें क्या है, लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि आपने स्टार्ट में किया, each and everything will be already there. आपके पास जो आपकी कॉन्फ़िगरेशन है वो काफ़ी कुछ आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। आप यहाँ पे जाते हैं तो आपके पास आप वर्ड, एक्सेल वगैरह जो है ये बिल्ट इन, क्योंकि जो मैंने इमेज लिया था उसके ऊपर आपके पास ये मौजूद थे। अब वो यहाँ पर कह रहा है कि वर्ड को आप ऑफिस डॉट कॉम से जाकर यूज़ कर सकते हैं, उसका प्लगइन भी आपके पास जो है वो यहाँ पर लोड हो चुका है। हमने यहाँ पे क्लिक किया, आप इस वक्त देख सकते हैं कि आपका टाइम जो है उसकी फर्दर वर्किंग जो है वो आपके पास यहाँ पे अवेलेबल है। आप उसको चेंज करना चाहते हैं या उसके एजेंट को डील करना चाह रहे हैं, आप ये तमाम चेंजिंग यहाँ से परफॉर्म कर सकते हैं। फर्दर सेटिंग के लिए इंशाल्लाह WIndows 10 के अंदर फर्दर हम बात करेंगे, लेकिन अभी हम फ़िलहाल सेटिंग में गए। और अगर आप इसे ओल्ड स्टाइल कंप्यूटर्स की तरह यूज़ करने के लिए कंट्रोल पैनल ओपन कर लें या time and language option use कर लें, तो दोनों ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। इसे कंट्रोल पैनल से कर रहा हूँ, आप इसे कंट्रोल पैनल से ओपन कर लें। कंट्रोल पैनल में आप इसको लार्ज आइकन्स में ले जाएं, मैक्सिमाइज़ कर दिया मैंने इसको, और यहाँ पर आपने देखना है date and time settings. So date and time पे क्लिक किया, आपके पास चेंज सेटिंग इस्लामाबाद कराची के मुताबिक इस वक्त जो है वो आपका जोन जो है वो डिफ़ाइन हो चुका है। चेंज डेट एंड टाइम, और आप इसका टाइम जो है वो ठीक कर दें। इस वक्त हमारे पास बारह बज के छियालीस मिनट हो चुके हैं और जो हमारा टाइम है ये मॉर्निंग का टाइम है। So I just said today is Date is 26 January 20 and it's almost 12 past 46 AM. Okay, I just press okay. आपका डेट और टाइम देख सकते हैं कि सेट हो चुका। आपके पास फर्दर ऑप्शंस हैं, आपकी बैटरी डिटेल्स हैं, फुली चार्ज इस वक्त नज़र आ रहा है क्योंकि हमने विंडो का ये प्रोसेस जो है वो चार्जिंग ऑन करके परफॉर्म किया है। Searching for display drivers, different चीज़ों को चेक करेगा, उनकी परफॉर्मेंस और उसको देखेगा और उनको बाकी अपने पास इंस्टॉल करने की कोशिश करेगा। अब मैं यहाँ पर इसको बंद कर देता हूँ। मैं यहाँ जस्ट क्लिक करता हूँ स्टार्ट और माई computer को ओपन कर लेता हूँ। दिस पीसी आपके पास अवेलेबल हो चुका। आपने यहाँ जाके देखा कि आपने सी ड्राइव इंस्टॉल की, ये आपकी बूटेबल ड्राइव है, अनइंस्टॉल software, डाटा ड्राइव और आपके पास जो है वो लेक्चर्स के हवाले से जो हमारे पास कुछ ड्राइव बनी हुई है वो सारा कुछ आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। सी ड्राइव पे आप देख सकते हैं कि इस वक्त तकरीबन सेवेंटी एट पॉइंट फाइव जो है वो हमारी स्पेस जो अवेलेबल है। आपको याद है जैसा कि मैंने आपको पहले दिखाया था कि इंस्टॉलेशन से पहले हमने प्रॉपर्टीज़ में जाकर देखा था कि हमारे पास सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ कितनी आ रही हैं। तो इंटेल कोर I three इस वक्त मेरे पास मशीन थी, थ्री वन वन ज़ीरो एम इसकी पावर थी, थर्ड जनरेशन यानी computer है, टू पॉइंट फोर प्रोसेसर था और फोर जी बी रैम के साथ आपके पास इंस्टॉल हो चुका है। विंडो इज़ एक्टिवेटेड, ऑटोमेटिकली आपकी विंडो एक्टिवेट हो चुकी है। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि जो मैंने अपना अकाउंट यूज़ किया था उसमें मेरे पास ये ऑप्शन है कि मेरे पास एक प्रोडक्ट आईडी मौजूद है जिसने डायरेक्टली मैं जो है, क्योंकि मैं एक रजिस्टर्ड यूज़र हूँ तो ऑटोमेटिकली उसने मेरी विंडो को यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया। याद रखिएगा अगर आपके पास आपकी विंडो इस तरह से एक्टिवेट नहीं होती तो इंशाल्लाह विद इन अनदर प्रोसेस एक और वीडियो के अंदर मैं आपको ये सिखाऊंगा कि आप अपनी विंडो को किस तरह से एक्टिवेट कर सकते हैं। तो यह था आज का हमारा वर्कआउट। एक चीज़ आपने और देख लेनी है कि राइट क्लिक किया, हमारे प्रॉपर्टीज़ में चले गए और प्रॉपर्टीज़ में एक ऑप्शन आती है डिवाइस मैनेजर की, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप देखेंगे कि कितने ड्राइवर्स हैं जो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल नहीं हुए। अगर आप यहाँ देखें तो आपके पास इस वक्त ब्लूटूथ का ड्राइवर जो है ब्लूटूथ कंट्रोलर के नाम से वो इंस्टॉल नहीं हुआ, पीसीआई कम्युनिकेशन ड्राइवर और दो अननोन डिवाइसेस हैं जो आपके पास इंस्टॉल नहीं हुई, इनको आप यहाँ से चेक करेंगे। इसका एक और प्रोसेस ये होता है कि अगर आप इस तरह से नहीं करना चाहते तो आप जाकर डायरेक्टली अपने computer के ऊपर विंडो को अपडेट कर दें। उसका तरीका ये है कि आप यहाँ जाएंगे और विंडोज़ अपडेट के नाम से आप यहाँ पर अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो डालेंगे, अपडेट सेटिंग्स आपके पास आ जाएंगी। मैं प्रेफर करूँगा कि एक माह में कम से कम एक दफ़ा आप अपनी विंडो को अपडेट ज़रूर कर लें। लेकिन इस वक्त जो वर्जन मैं यूज़ कर रहा हूँ ये अब तक का माइक्रोसॉफ्ट का मोस्ट अपडेटेड वर्जन है। माइक्रोसॉफ्ट की ही वेबसाइट से मैंने इस इमेज को डाउनलोड किया है। चेक कर लेते हैं कि इस वक्त इसका वर्जन कौन सा है। आपने यहाँ जाकर टाइप किया विनवर, विनवर प्रेस करने के बाद आपके पास विंडो का वर्जन आ जाता है जो कि इस वक्त आपको दिखाई दे रहा है कि वन नाइन ज़ीरो नाइन इसका वर्जन है। O S build eighteen thousand three hundred sixty three point four one eight ये इसकी बिल्ट है जिसके ऊपर विंडोज़ का ये वर्जन जो है वो लॉन्च हो चुका है। और ये किसके रजिस्टर्ड है, Athar underscore Syed at Hotmail dot com के ऊपर ये आपका जो अकाउंट है ये इसके साथ रजिस्टर्ड आपको नज़र आ रहा है। मैंने ओके का बटन प्रेस किया, और मैं उम्मीद करता हूँ कि अब इस लेक्चर को कंप्लीट देखने के बाद आप सब इस काबिल होंगे कि आप अपने पास अपनी वर्किंग करने और आप अगर कभी आपके computer में किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम आ जाती है यानी विंडोज़ के हवाले से, तो इंशाअल्लाह आप सबके पास इतनी सलाहियत ज़रूर मौजूद हो कि आप अपने computer की विंडोज़ दोबारा से इंस्टॉल कर सकें। उम्मीद करते हैं कि आपको ये तमाम चीज़ें समझ आ चुकी होंगी। अगर आपको इस विंडोज़ इंस्टॉलेशन के हवाले से कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे लिखे हुए कमेंट बॉक्स के अंदर जाके कमेंट करें। मैं इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि मैं जो मोस्ट जितनी जल्दी हो सका आपको आपकी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ज़रूर प्रोवाइड करूँगा।